परिचय बहुत से प्रकार है हांकिता बहुत से पशु सिर्फ पौधों को जैसे खास या पौधों की पत्यों को खाते हैं जबकि कुछ पशु पशु को ही खा लेते हैं बड़ी मचली छोटी मचली को खा लेती है छिडिया कीडे मकोडों को खाती है सर्प मेंड़कों को खाते हैं और कुछ कीडे मरे हुए पशों का शरीर खाते हैं लेकिन जब हम इसे नस्दीक से देखते हैं तो बाते हैं कि प्रित्वी पर उपस्थित सभी चीवचन्तू भोजन के लिए प्रत्यक्ष अधवा अप्रत्यक्ष रूप सी सूर्य पर ही निर्भर होते हैं पौधे सूर्य की उर्जा का प्रयोग करके प्रकाश सनलेशन द्वारा भोजन बनाते हैं जो उनके द्वारा जीवन बनाए रखने के लिए प्रयोग मिलाया जाता है दूसरी तरफ पौधे भी शाकाहारी अत्वा सर्वाहारी जीवो द्वारा खालिये जाते हैं और मासाहारी अपने भोजन के रूप में शाकाहारी जीवो को खालेते हैं इस तरह हम देखते हैं कि ये सूर्य की ही उर्जा है जो पौधों और पशों को भोजन प्रदान करती है उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे पशों में पूशन को समझ सकेंगे भोजन के आधार पर पशों के प्रकार जान जाएंगे होलो जोईक पोशन को समझ सकेंगे होलो जोईक पोशन के विभिन चरणों को जान जाएंगे मनुष्य में पोशन को समझ सकेंगे पाचन तंत्र के विभिन अंगों के बारे में जान जाएंगे मुखद्वार, मुखगुहा, ग्रस्नी, ग्रासनली, हमाशय, छुद्रांत, ब्रहदांत्र और गुदा की सन्नचना तथा कारे प्रणाली को समझ सकेंगे विभिन पाचन ग्रंथियों का पता लगाईए लालारस अथवा लार ग्रंथियों और जठर ग्रंथियों की सन्नचना और कारे प्रणाली को समझें यकरित की सन्नचना और कारे प्रणाली को समझें अगनाशय और आंत्रिय ग्रंथियों की सन्नचना और कारे प्रणाली को समझें पाजग ग्रंथियों के रासायन विज्ञान का अध्यान करें पशुओं के प्रकार भोजन के आधार पर सभी पशुओं को तीन सम्मूहों में विभाजित किया जा सकता है शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी जैसा कि हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं वो पशुओं जो सिर्फ पौधों को खाते हैं शाकाहारी कहलाते हैं वे घास, पतिया, अनाच, फल या विरिक्ष की चाल खा सकते हैं उदाहरन, बकरी, गाए, भैस, धेड, हिरन, उंट, गधा, बैल, हाथी, बंदर, गिलहरी, खरगोश, तिढधा और दरियाई घोडा ठीक उसी तरह वो पशुओं जो सिर्फ दूसरे जीवों को खाते हैं मांसाहारी कहलाते हैं जैसे शेर, चीता, मेढख, गिध, किंग फिशर, छिपकली, भेडिया, सर्प और बाज इनके अलावा वो पशुओं जो पौधों और पशुओं दोनों को खाते हैं सर्वाहारी कहलाते हैं उधारण, मनिश्य, कुत्ता, कौवा, गौरईया, भालू, मैना और चीटी होलो जाइक पोशन, होलो, संपून जोइक और पशुओं वो पोशन जिसमें ठोस या द्रव कार्बनिक पदार्थों का अंतर ग्रहन किया जाता है होलो जोइक पोशन में पाँच चरण होते हैं अंतर ग्रहन, पाचन, अफशोशन, समत्व, मलत्याग अंतर ग्रहन में भोजन को खाया जाता है यहां भोजन के आकार और अंतर ग्रहन के लिए अंगी कृत संदचना पर निर्भर करता है अमीबा में अंतर ग्रहन कूट पादों की साहता से, पैरा मीश्यम में सीलिया की साहता से, हैट्रा में तंतूओं की साहता से, कीडों में मुक भागों की साहता से, मेटकों और छिपकलियों में उतिक शेपनिये जेवा की साहता से, तथा मनुष में हाथों की साहता से होता ह पाचन वह प्रक्रिया है जिसमें जटिल, बड़ी आकरिती वाले तथा अघुलनशील कार्बनिक बहुलक जिनका विसरण नहीं हो सकता है, सरल, छूटे तथा घुलनशील कार्बनिक एक लकों जिनका विसरण हो सकता है, उसमें तूट जाते हैं. कार्बनिक पदार्थ जैसे प्रोटीन, वसा और जटिल कार्बोहाइड्रेट, अमीनो अमल, मोनो शुकर, फैटी एसिड इत्याधी यह प्रक्रिया पाचक रसमे उपस्थित, पाचक एंजाइमों की उपस्थिती में होती है, जो पाचक गरंतियों से स्रावित होते हैं. अफ्शोशन वह प्रक्रिया है, जिसमें विसरित हो सकने वाले पोशक पदार्थ आहार नली की भित्ती को पार करके लसीका में प्रवेश कर जाते हैं. अफ्शोशन में भौतिक प्रक्रियाएं जैसे विसरण और परासरण तथा सक्रिये प्रक्रियाएं जैसे गुलुकोज और अमीनो अमलों का सक्रिये परिवहन दोनों होती हैं। समत्व एक उप्चही प्रक्रिया है जिसमें साधारण पोशक पदार्थ उपाप्चही प्रक्रिया से गुजर कर पुना प्रोटीन, पॉली सेक्राइट और वसा जैसे जटिल और बड़े जैवणों का निर्मान करते हैं। यह नए बने हुए बड़े जैवणों प्रिथी और शरीर के उत्तकों की मरमत में सहायता करते हैं। मलत्याग वह प्रक्रिया है जिसमें भोजन का वह भाग शरीर से निकल जाता है जो पच्चता नहीं है। वह सारा भोजन जो हम खाते हैं हमारे शरीर में नहीं पच्चता है। भोजन का एक भाग शरीर में ही बचा रह जाता है जिसका उप्योग शरीर द्वारा नहीं किया जा सकता। इसलिए यह भाग शरीर के मल के रूप में अलग हो जाता है। मनुष्य में पोशन। मनुष्यों में पोशन। उसके पाचक तंत्र द्वारा होता है। मनुष्य के पाचक तंत्र के विभिन अंग निम्न हैं। मुखद्वार एक अनुप्रस्त छिद्र होता है जो चलनशील ओष्ठों से घिरा होता है। इसका मुखद्वार अंतर ग्रहन है। मुखगुहा में दो मुख सनचनाएं होती हैं। जिवा और दांथ। जिवा एक मोटी पेशिये और उतक्षेपणिये सनचना है जो मुखगुहा के तल पर स्थित होती है। जिवा पर स्वाद कलिकाएं होती हैं जो भोजन का स्वाद लेने में भोजन और लाला रस को मिलाने में तथा भोजन को निगलने में सहायता करती हैं। दांथ मनुष के दोनों जबड़ों में होते हैं। दांथ जबड़े की हड़ियों में बने कोटरों में धसे होते हैं। एक वयस्क मनुष में 32 दांथ यानि प्रतीक जबड़े में 16 दांथ होते हैं। दांथ चार प्रकार के होते हैं। प्रतीक जबड़े में दो शवदंत होते हैं। ये तेजधार कृपान की आकरिती के और मांसाहारी भोजन को चीडने के लिए होते हैं। प्रतेक जब्डे में चार अग्र चर्वर्णक दांत होते हैं, ये बड़े और कस्प आकरिती के तथा चबाने और पीसने के लिए होते हैं। ग्रस्नी ग्रस्नी एक कीब जैसी आकरिती होती है, जहां भोजन और वायू एक दूसरे को पार करते हैं। इसमें दो छिद्र होते हैं, कंट द्वार कंट और श्वासनली में खुलता है। गलेट ग्रासनली में होती है और भोजन निकलने के दौरान खुलती है। ग्रास नली ग्रास नली पाचन तंद्र का एक लंबी, संक्री और नलीदार भाग है। यह गर्दन और ग्रसनी से अमाशय में खुलती हैं। यह क्रमा कुंचन द्वारा भोजन का परिवहन करती है। अमाशय अमाशय एक मोटा पेशिय और जे की आकरिती का थैला होता है, जो उपरी उदर के बाए भाग में स्थित होता है। अमाशय भोजन के मंतन और पाचन में सहायता करता है। अमाशे में भोजन का तीन घंटे तक मंतन होता रहता है, जिसके कारण भोजन छोटे-छोटे टुकडों में तूट जाता है और एक अर्ध ठोस पेस्ट बनता है. अमाशे की भित्ती में तीन नलीदार क्रंथियां होती हैं, जिनसे जठर रस स्रावित होते हैं. जठर रसों में मुख्यता तीन पदार्थ होते हैं, HCL यानि पेपसिन, एंजाइम और श्लेम. HCL की उपस्तिती के कारण पेपसिन, एंजाइम अमलिये होता है और प्रोटीनों का पाजन शुरू कर देता है. चलेम अमाशे की भित्ती को उसी के द्वारा स्रावित HCL अमल से बचाता है. अमाशे की पेशिय भित्ती, भोजन और जठर रसों को एक दूसरे में मिश्रित करने में सहायता करती है. शुद्रांद्र शुद्रांद्र आहार नली का सबसे बड़ा भाग होती है. एक वयस्क मनुष में यह लगभग 6.5 मीटर लंबी होती है. यह बहुत संक्री होने के कारण शुद्रांद्र कहलाती है. शुद्रांद्र तीन भागों में विभाजित होती है. ग्रहनी, जेजुनम और इलियम. शुद्रांद्र वयस्थान है जहां भोजन पूरी तरह से पच जाता है और उसका अव्शोशन प्रारंब हो जाता है. इसमें दो गरंथियों से स्रावित होने वाले रस आते हैं. यक प्रिस से पित श्रावित होता है, जो एक हरा, पीला, लवन युक्त चारिये द्रव होता है, जो वसा का पाईसी करण अथवा उन्हें तोडने में सहायता करता है. इसलिए अमाशे से आया हुआ अमलिय भोजन यहां पित द्वारा चारिये हो जाता है और वसा भी छोटी- चोटी बूंदों में टूट जाती है. अगनाशे से अगनाशेई रस स्रावित होता है, जिसमें एमाईलेच, ट्रिपसिन और लाइपेज होते हैं. एमाईलेच मंड को तोडता है, जबकि ट्रिपसिन प्रोटीन को, लाइपेज पाईसी कृत वसा को तोडता है. ब्रिहदांत्र ब्रिहदांत्र क्षुत्रांत्र की तुल्ना में छोटी और चौडी होती है यह कोलन में चाने वाले भाग और मलाशे में विभाजित होती है यह मल के निर्मान और उसके अस्थाई भंडारन में सहायता करती है अधिक्तम कशे रूकियों में कोलन पाचन तंत्र का आखरी भाग होती है शरीर से बाहर निकलने से पहले यहाँ ठोस पदार्थों में से जल तथा लवन अफशोशित कर लेती है मलाशय ब्रहदांत्र का 6-8 इंच लंबा भाग होता है यहाँ ठोस अफशिष्टों का तब तक भंडारण किये रहता है जब तक वो गुदा द्वारा शरीर से बाहर नहीं निकल जाते हैं गुदा गुदा धड़ के आधार परिस्थित होती है और पाचन तंत्र के अफशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने का काम करती है पाचन ग्रंथियां इन अंगों के अत्रिक्त कुछ पाचन ग्रंथियां भी होती हैं, जो पाचक एंजायमों को स्रावित करती हैं। ये पाचक ग्रंथियां हैं। इन से लालारस या लार स्रावित होती हैं, जिसमें पाचक एंजायम टाइलिन अथ्वा लारिये एमाईलेच होता है। लालारस नलिकाएं मुक गुहा में खुलती हैं। जठर ग्रंथियां जठर ग्रंथियां अमाशे की भित्ती में होती हैं और जठर रस स्रावित करती हैं. यक्रित यक्रित उदर के उपरी भाग में दाई और इस्थित लाल भूरी लोब्यूलेटिड ग्रंथी है जिससे पितरस स्रावित होता है. अगनाशे अमाशे के ठीक पीछे स्थित पीले रंग की ग्रंथी है जिससे अगनाशे इरस स्रावित होता है अगनाशे इनलिका की द्वारा अगनाशे इरस चुद्रांतर तक पहुशता है आंत्रिये ग्रंथियां आंत्रिये ग्रंथियां चुद्रांतर की भित्ती में इस्थित होती है और इनसे आंत्रिये रस स्रावित होता है जिससे सककस एंटेरिकस भी कहते हैं मनुष्य के पाचन तंद्र में कारे करने वाले एंजाइम लाला रस में लारिये M.I.L.A. होता है जो मंड को शरकरा में तोड़ देता है H.C.L. की उपस्तिती में पैपसिन प्रोटीन का पाचन करता है पैपसिन अमलिय माध्यम में ही सक्रिय हो पाता है यक्रित यानि पित्ताशे का पित्त वसा का पाचन करके उसे फैटी एसिड में तोड़ देता है यह भोजन को चारिय माध्यम में परिवर्तित कर देता है M.I.L.A. मंड को पचाता है अगनाश ऐसे ट्रिपसिन प्रोटीन को पचाता है अगनाश ऐसे लाइपेज पाईसी क्रित वसा को तोड़ता है अगनाश ऐसे दातों का क्षय दातों के क्षय के कारण दंत वल्क और दंत धातू धीरे धीरे मलाइम हो जाते है जब जीवानू शरकरा को पचा कर अमल का उत्पादन करते हैं तो वो अमल दंत वल्क के लवन को नश्ट कर देता है और दातों का क्षय प्रारंब हो जाता है भोजन कड़ों के साथ साथ बहुत से जीवानू भी दातों की सतह पर चिपक जाते हैं और दातों पर मैल के रूप में जम जाते हैं जिसे प्लाग कहते हैं लार अमल को प्रभावहीन करने के लिए दातों की सतह तक नहीं पहुंच सकती क्योंकि दात प्लाग से घिरा होता है भोजन के बाद ठीक से दांत साफ करने से जीवानूं द्वारा अमल का उत्पादन शुरू करने से पहले ही प्लाग हड़ जाता है यदि उपचार नहीं किया जाता है तो ये अती सूक्ष्म जीवानूं मसूणों को संक्रमित कर सकते हैं तथा सूजन पैदा कर सकते हैं और व्रिहदांत्र के जोड़ परिस्थित एक अफशेशी न लिका है वर्मिफोर्म एपेंडिक्स की लंबाई का बढ़ना और उसका सूजना एपेंडिसाइटिस कहलाता है जट्रिये पाचन में लगने वाला समय भोजन की प्रकृती पर निर्भर करता है कार्बो हाइडरेट के पाचन के लिए यह एक से दो घंटे का होता है जबकि वसा के पाचन के लिए पाच से छे घंटे का होता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं विशम पोशी जीव अपना भोजन स्वयम नहीं बना सकते और अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों पर निर्भर रहते हैं पोशन में भोजन का प्रियोग होता है और इसमें अंतर ग्रहन, पाचन, अफशोशन, समत्व और मलत्याग जैसे चरण होते हैं अमीबा सर्वहारी और होलोजोईक है अमीबा भोजन का अंतर ग्रहन कूठ पादों की सहता से भोजन को घेर कर करता है अमीबा में पाचन अंता कोशिकिये तथा खाद्दे रिक्तिका के अंदर होता है मनिश की आहर नली, मुखगोहा, ग्रस्नी, ग्रास नली, क्षुद्रांत्र, व्रहिदांत्र और गुदा से बनी होती है मनिश के दाध हेट्रोडोंट होते हैं भोजन, आहर नली में क्रमा कुंचन गति द्वारा नीचे उतरता है मनिश की पाचन ग्रंथियां में तीन युक्म लाला रसग्रंथियां जठर ग्रंथियां, यकृत, अगणाशय और आंत्रिय ग्रंथियां होती हैं पाचन ग्रंतियों से पाचक रस स्रावित होते हैं, जिसमें पाचक एंजाइम होते हैं कार्बो हाइडरेट का पाचन मुक गोहा में ही प्रारंब हो जाता है जबकि प्रोटीन और वसा का पाचन अमाशय में प्रारंब होता है पाचन चुद्रांत्र में पूरा हो जाता है, चुद्रांत्र में ही भोजन का अफशोशन भी होता है दातों का क्षय स्ट्रेप्टो कोकस म्यून टेंस जिवानू द्वारा होता है जो शरकरा युक्त भोजन में किणवन करता है और कार्बनी कमलों का उत्पादन करता है